चले बढ़ेंगे आगे। भारत की सबसे पुरानी पार्टी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस इस दौरान अपने सबसे नाजुक दौर से गुजर रही है। पार्टी के कई दिग्गज नेता और पुराने नेता आलाकमान से नाराज बैठे हैं और पार्टी इसमें असहज महसूस भी कर रही हैं। यही कारण है कि अब वो नेता कांग्रेस का दामन छोड़ने को मजबूर है। पहले गुमनाम बता चले गुलाम नबी आजाद, ज्योतिरादित्य सिंधिया, कपिल सिब्बल और अशोक चौहान ने पार्टी को अलविदा कह दिया। फिर पीएम मोदी की तारीफ करने पर कांग्रेस हाईकमान ने आचार्य प्रमोद कृष्णम को छह साल के लिए निष्कासित कर दिया और अब दिग्गज नेता कमलनाथ और उनके बेटे नकुलनाथ की भी पार्टी छोड़ने की अटकलें तेज हो गई है। बता चले राजस्थान से महेंद्रजीत मालवीय, खिलाड़ी लाल बैरवा और अपने समर्थकों के साथ बीजेपी ज्वाइन कर सकते हैं। ऐसे में लोकसभा चुनाव के समय पार्टी के सीनियर नेताओं को साथ रखना कांग्रेस हाईकमान के लिए चुनौती भरा हुआ है। तो वहीं बीजेपी कांग्रेस के इस अंदरूनी कलह और नेताओं की बगावत से काफी उत्साहित नजर आ रही है। बीजेपी ने ऑपरेशन लोटस के तहत कांग्रेस के कई दिग्गजों के साथ संपर्क में है और पार्टी ज्वाइन कराने की सोच रही है। ऐसे में कांग्रेस ने अपने नाराज चल रहे नेताओं को मनाना भी शुरू कर दिया है। एक तरफ कांग्रेस में फूट की खबरें आ रही हैं तो राहुल गांधी इस पर ध्यान देने के बजाय भारत जोड़ो न्याय यात्रा पर निकल चुकी हैं। राजस्थान प्रदेश में अब कांग्रेस का कुनबा छोटा होता दिख रहा है, तो दूसरी ओर पूर्व सीएम गहलोत, डोटासरा, टीकाराम जूली अपने सभी कांग्रेस नेताओं पर नजर जमाए हुए हैं।
देखिए, आज जो कांग्रेस के हालात बन गए हैं, आप उसको इस बात से समझिए कि मान लीजिए बहुत तेजी से भूकंप आ रहा है, बहुत तीव्रता का भूकंप है और पूरी बिल्डिंग, मल्टी स्टोरी बिल्डिंग के सारे लोग तेजी से भागते हुए नीचे सड़क पर आ गए हैं अपने आप को सुरक्षित करने के लिए। लेकिन कुछ ऐसे दो तीन बेवकूफ लोग हैं जो उस बिल्डिंग के गिरने का इंतजार कर रहे हैं। उस बिल्डिंग के जब बिल्डिंग गिरेगी तब हम नीचे जाएंगे। ये हाल आज कांग्रेस के हो चुके हैं। पूरी कांग्रेस खाली होती जा रही है। आज बारह पूर्व मुख्यमंत्री कांग्रेस के बीजेपी ज्वाइन कर चुके हैं, तेरहवां कमलनाथ का नंबर है। तमाम अब सारे स्टेट्स को देखिए आप, तमाम स्टेट्स के लोग, कांग्रेस के दिग्गज लोग, आनंद शर्मा का नाम चल रहा है, मैं राजस्थान के तमाम दिग्गज कांग्रेस का नाम चल रहा है, वो सब कांग्रेस छोड़ते जा रहे हैं। और फिर भी इनके कांग्रेस के राजकुमार प्रियंका गांधी, राहुल गांधी, सोनिया गांधी, ये कंट्रोल डैमेज करने को तैयार नहीं है। ये भारत जोड़ो यात्रा पर लगे हुए हैं। कांग्रेस टूट रही है, कांग्रेस खंड खंड हो रही है, कांग्रेस को जोड़ने को तैयार नहीं है। ये भारत जो, जो भारत पहले से अखंड है, भारत पहले से जुड़ा हुआ है, उस भारत को ये जोड़ने में लगे हुए हैं। और देखिए ना, लेकिन कांग्रेस के अपने नेताओं से मिलने के लिए इनके पास वक्त नहीं है। ये कांग्रेस का सबसे बुरा समय चल रहा है और मुझे लगता है कांग्रेस खाली हो जाएगी। कांग्रेस में केवल तीन लोग बचेंगे, राहुल गांधी, प्रियंका गांधी, सोनिया गांधी।
देखिए जी, अति हो गई। मिलते मिलते मेरा एमपी का टिकट काटा सिटिंग का, ठीक है, मैं एमएलए था, चेयरमैन एससी कमीशन था और इतना काम किया जो कि देखने लायक है। इसके बावजूद भी इन्होंने किसी ने एक ने नहीं सुनी, न किसी ने ध्यान दिया, न मिलने का टाइम दिया। मजाक बना रखा है। एक नया लड़का तैयार किया हमारे खिलाफ और जो कोई मतलब का नहीं है और जिसको ले जाकर क्या नाम हमारा टिकट काट कर भेज, क्या मजाक है। बदुआ मजदूर तो है नहीं ना भाई, हम भी जनता को लेकर बैठे हैं, पॉलिटिक्स करते हैं, एमपी रहे हैं, एमएलए रहे हैं, ऐसे कैसे बर्दाश्त कर लेंगे? ये बर्दाश्त करने लायक चीज़ नहीं।
तो अगर कोई भी नेता जाता है और ये समझता है कि मेरे बगैर मेरे ही दम पे सब कुछ चल रहा है और मेरी ही पीठ पे पूरी दुनिया का बोझ है, तो वो ऐसा नहीं समझे। लोग तैयार बैठे हैं जगह को टेक ओवर करने के लिए, लेकिन ये जो जा रहे हैं और जाने का माहौल बन रहा है और बीजेपी ऑपरेशन लोटस, एक शेर सुना दूं मेरे बड़े मन में है बीच में, कि कैसे कैसे मंजर सामने आने लगे हैं और गाते गाते लोग चिल्लाने लगे हैं, अब तो बदल दो इस तालाब का पानी, ये कमल के फूल मुरझाने लगे हैं। ये कमल के फूल में मुरझाहट आ गई है। कांग्रेस से ताजगी लेने की कोशिश कर रहे हैं, आएगी नहीं ताजगी। से बीजेपी बैक फुट पे है, मुद्दों पे राजनीति नहीं कर रही है, एंटी इनकम्बेंसी है बीजेपी के खिलाफ, माहौल है। और भी अलायंस का, एनडीए अलायंस का वोट शेयर 35% पे है। इस बात की घबराहट है कि ये 65% एक जगह आ रहा है, अलायंस बन रहा है, और ये सारा का सारा वोट अगर एक होकर के हमसे लड़े और फाइट ट्रायंगल और फोर एंगल नहीं होकर के अगर सीधी फाइट हो जाएगी तो बीजेपी चुनाव हार जाएगी।
इस खबर पर ज्यादा चर्चा के लिए Surendra Soni news room live हमारे साथ जुड़ गए हैं। सुरेंद्र, कांग्रेस का हाल बेहाल है, जाहिर सी बात है, तस्वीरें देखकर यह अंदाजा लगाया जा सकता है, लेकिन फिर भी तमाम विधायकों का कॉन्फिडेंस है कि लो होता हुआ नहीं दिख रहा है। अगर सबसे पहले बात कर ले महाराष्ट्र की, अशोक चौहान, बाबा सिद्दीकी, मिलिंद देवड़ा जब पार्टी का साथ छोड़े उसके बाद ऐसी स्थिति नजर आई थी कि अब महाराष्ट्र में आखिरकार आगे कौन। वैसी स्थिति हमने मध्य प्रदेश में भी देखी जब ज्योतिरादित्य सिंधिया ने पार्टी का दामन छोड़ा और उनके साथ तमाम विधायकों के साथ वहां से कांग्रेस पार्टी का कहीं ना कहीं खात्मा होता हुआ नजर आया। राजस्थान की तस्वीर, विधानसभा में करारी शिकस्त मिली और अब तस्वीरें आ रही हैं कि महेंद्रजीत मालवीय के साथ कांग्रेस के तमाम दिग्गज ऐसे नेता हैं जो पार्टी का दामन छोड़ सकते हैं। और अब एक बार फिर से मध्य प्रदेश, कमलनाथ और नकुलनाथ, क्या कुछ वजह बताई जाए, क्या इसे लैक ऑफ कॉन्फिडेंस किया जाए या फिर कह सकते हैं कि एब्सेंस ऑफ आइडियोलॉजी?
देखिए चंदा, लगातार आपका सवाल बड़ा ही दमदार सवाल है और इन सवालों के पीछे बहुत बड़ी सियासत भी छिपी हुई है। देखिए, 138 साल पुरानी देश की Indira Gandhi ई कांग्रेस ई पार्टी लगातार उसका कुनबा जो है वो धीरे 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 सिमटता जा रहा है। सबसे पहले हम शुरुआत करेंगे महाराष्ट्र से। देखिए आप, महाराष्ट्र में दो बार के मुख्यमंत्री अशोक चौहान, उनकी फॉन फॉलोइंग देखिए, उनके प्रशंसक देखिए।
हम्म।
ये राजनीति में कहा जाता है चंदा की अगर कोई नेता अगर दल बदलता है तो उसके फैन फॉलोइंग भी उसके साथ साथ उसके पीछे चल पड़ता है।
हम्म।
तो निश्चित तौर पर अगर ये नेता अगर बीजेपी में अगर जा रहे हैं तो बीजेपी का इनसे क्या फायदा हो सकता है, पहली बात।
हम्म।
दूसरी चीज, क्या इन नेताओं का बीजेपी से क्या फायदा हो सकता है। चलिए, लगातार महाराष्ट्र में भी ऐसा नहीं है कि अशोक चौहान के अलावा और भी कई नेता हैं जिन्होंने कांग्रेस को छोड़ा है और बीजेपी का दामन थामा है।
हम्म। हम्म।
अब आप आ जाइए मध्य प्रदेश में। अब देखिए कि सोनिया गांधी यानी गांधी परिवार के सिर्फ सलाहकार और प्रमुख ऐसे तीसरे बंदे के रूप में जाना जाते हैं कमलनाथ।
जी। बिल्कुल।
कमलनाथ आप देखिए कि छिंदवाड़ा से वो पांच से छह बार जो है वो सांसद रह चुके हैं।
हम्म।
वर्तमान में उनके बेटे नकुल नाथ वो भी वर्तमान में सांसद हैं। देखिए, कमलनाथ की फैन फॉलोइंग भी मध्य प्रदेश में कोई कम ही नहीं है, बहुत ज्यादा फैन फॉलोइंग है।
हम्म।
तो निश्चित तौर पर जहां नेता जाएगा फैन फॉलोइंग वहां मुड़ जाएगी।
हम्म।
यहां हालांकि राजनीति में कहा जाता है कि यहां पर भेड़ चाल चली जाती है।
हम्म।
अगर जहां भेड़ चाल अगर चल देती है, जहां अपनी हवाएं अपना रुख बदल देती हैं, तो वहां पर अपने आप रास्ते बन जाते हैं। चलिए इसके बाद हम आ जाते हैं राजस्थान। देखिए, राजस्थान में हमेशा से कांग्रेस एक मजबूत स्थिति में रही, लेकिन चंदा ऐसे कई कारण रहे, ऐसे कई गंभीर कारण रहे जिसकी वजह से अब जो है वो कांग्रेस धीरे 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 सिमट करके अब कुछ चंद हाथों में कांग्रेस नजर आ रही है।
हम्म। हम्म।
चंद हाथों में यानी कि राजस्थान में कांग्रेस अशोक गहलोत, इसके अलावा डोटासरा और टीकाराम जूली, बस इनके हाथों में ही राजस्थान में कांग्रेस नजर आ रही है।
हम्म। हम्म।
देखिए, अब अगर दिग्गज नेता, अब आप देखिए कि बीजेपी के लोटस ऑपरेशन के तहत उन्होंने सबसे पहले दक्षिणी राजस्थान को साधने का प्रयास किया। बात करेंगे महेंद्रजीत सिंह मालविया की।
हम्म।
देखिए, मालविया राजस्थान के अंदर एक ऐसे वो कद्दावर नेता हैं जो पूरे राजस्थान के अंदर एक तो चर्चित चेहरा है, इनकी फैन फॉलोइंग, इनके दर्शक और इनके वोटर्स काफी संख्या में कहीं ना कहीं चुनाव का जो
हम्म। ठीक है सुरेंद्र, महेंद्रजीत सिंह महेंद्रजीत सिंह मालवीय की अगर बात कर ले तो क्या ये वजह वाजिब बताई जा रही है, चूंकि ये खबरें पहले से सामने आई थी कि नेता प्रतिपक्ष को लेकर उन्होंने नाराजगी जताई थी कि नेता प्रतिपक्ष उन्हें नहीं बनाया गया और यही एक खास वजह है जो कहीं ना कहीं कांग्रेस का पार्टी का दामन छोड़ना चाहते हैं महेंद्रजीत सिंह मालवीय। क्या और भी कोई वजह सामने आई है?
देखिए चंदा, ये जो स्क्रिप्ट बनी है, ये कहानी दो महीने पहले ही बन चुकी थी, जब नेता प्रतिपक्ष के नाम को लेकर के लगातार महेंद्रजीत सिंह मालविया एक नंबर पे चल रहे थे, इसके बाद जो है वो डोटासरा चल रहे थे और इसके बाद जो है वो cp joshi का नाम आ रहा था जो कि पूर्व स्पीकर है, है ना।
हम्म। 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 हम्म।
इसके अलावा जो है अब मैं आपको बता दूं कि जिस तरीके से कांग्रेस में जो सिर फुटावल सर सामने आया वो यहीं से आया, क्योंकि देखिए कि अशोक गहलोत अपने कुनबे को ज्यादा महत्व देना चाहते थे।
जी। हम्म।
ऑलरेडी sachin pilot को वो तड़ीपार छत्तीसगढ़ के लिए कर चुके हैं, तो होल सोल राजस्थान के अंदर अशोक गहलोत ही पूरी कमान संभालना चाहते थे।
हम्म।
लेकिन यहां पर आप देखिए कि सीडब्ल्यूसी के मेंबर रहते हुए दो बार आप कैबिनेट मंत्री रह चुके हैं, एक बार सांसद रह चुके हैं, यानी कि महेंद्रजीत सिंह मालविया पांच दशक से लगातार एक वो कांग्रेस का चेहरा है जो जीत दर्ज करता हुआ आया है कांग्रेस पार्टी के बैनर पे।
हम्म।
अब आप देखिए इसके अलावा अभी हाल फिलहाल में करौली और धौलपुर से khiladi lal bairwa, ये भी एक अच्छा चेहरा है, अच्छी पकड़ रखते हैं।
हम्म।
अब इनके भी बीजेपी में जाने की सुगबुगाहट जो है वो शुरू हो गई है।
ठीक है, यानी कि कुल मिलाकर कांग्रेस की स्थिति फिलहाल ठीक नहीं है। आगामी लोकसभा चुनाव को लेकर कहीं ना कहीं मध्य प्रदेश की बात कर ली, राजस्थान की बात कर ली या फिर तमाम राज्यों में ऐसे एक के बाद एक ऐसे पार्टी के दिग्गज हैं जो पार्टी का दामन छोड़ रखी हैं। हालांकि कहा यह भी जा रहा है बीजेपी की तरफ से कि लगातार जब पार्टी को ज्यादा जरूरत थी वैसे में ही पार्टी का दामन छोड़ा जा रहा है। और यह भी कांग्रेस की तरफ से खुद तमाम जो विश्लेषक है या फिर बात कर ले जो कांग्रेस के तमाम नेता हैं वो भी कहते हुए नजर आ रहे हैं कि जब पार्टी को ज्यादा जरूरत है दिग्गजों की तभी पार्टी का दामन तमाम नेता छोड़ रखी हैं। कहीं ना कहीं वजह राहुल गांधी की भारत जोड़ो न्याय यात्रा भी है कि जब पार्टी को बात करनी चाहिए, तमाम जो नाराज सांसद रहे हैं, जो तमाम विधायक रहे उनसे बात करनी चाहिए, तब नेता व्यस्त हैं अपनी यात्रा में। बहरहाल लगातार चर्चा हम बनाए रखेंगे। बहुत शुक्रिया सुरेंद्र इस खबर पर लगातार हमारे साथ चर्चा के लिए।